हेलो गाइस मैं आप सभी का अपने यूटूब चैनल पर श्वागत करती हूँ आज में आपनों को रक्षा बंधन कब है 2023 दिन और तारीक भरत्र काल का शमय पोड़िमा तित राखी बानने का शुब मोहोट जाने रक्षा बंधन का तोहार एक हिंदू तोहार है ये बहन और भाई के लिए उच्सो का दिन होता है इस दिन सभी बहने अपने भाईयों के हाथ पर तरा तरा के धागे राखी बान कर उनके सुख्यों सम्रतिकी कामना करती है और शाथी साथ भाई भी अपनी बहन की रक्षा करने का वच्चन लेते हैं रक्षा बंधन का तोहार शाल में एक बार आता है रक्षा बंधन 2023 कितनी तारीक को है रक्षा बंधन का पवित्र पर्भात्र रैत काल में ही मनाना चाहिए रक्षा बंधन का तोहार हर साल स्रावन माश की पूरिमा के दिन होता है इस बार 2023 में रक्षा बंधन 30 अगस्त 2023 दिन बुद्धवार को हैं आप राखी बानने के मुहूर्ट के अनुशार अपने भाई के राखी बान सकते हैं रक्षा बंधन के त्योहार को हम राखी और कुछ हिस्सों में इस पर्व को राखी के नाम से भी जानते हैं रक्षा बंधन 2030 का सुब मुहूर्ट इस दिन राखी को बाननावा बनवाना शुब मुहूर्ट में ही करना चाहिए इसके लिए 2030 में सुब मुहूर्ट कुछ इस प्रकार है रक्षा बंधन पर राखी बानने का शुब मुहूर्ट 2030 इस बार राखी बानने का शुमुहूरात को 9 वसकर 3 के बाद से सुरू है रक्षा बंधन का तोहार रक्षा बंधन का तोहार पूरे भारत में एक ही दिन मनाया जाता है बस लोग परंपराओं के कारण कुछ जगा इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है रक्षा बंधन का तोहार हिंदू धर्म का बहुत ही पवित्र तोहार है शायद ही इतना पवित्र तोहार कोई और है हो भाई बेहन के लिए ये दिन किसी 900 मातरशे कम नहीं होता सभी बेहन चाहें वो किसी भी आयू की हो वो अपने भाई को राखी बानती है और चाहे भाई कितना ही भी दूर रहता हो बिना दूरियों को सोचे बहन वहाँ पहुचाती है और रच्छा कवच के रूप में धागा बानती है उनको मीठा खिलाती है सभी भाई अपनी वहनों को वेल्ट के रूप में कुछ ना कुछ उपहार देते हैं